अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. तो कैसी है मेरी प्यारे प्यारे यूट्यूब फैमिली? उम्मीद है सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में हम बनाएंगे बहुत ही ब्यूटीफुल top design. तो फैब्रिक को इस तरह से डबल फोल्ड करके सीधी साइड अंदर की तरफ करके इस तरह से रखेंगे। 19 इंचेस इसकी चौड़ाई है और 24 इंचेस इसकी लंबाई है। हमारी फ्रंट साइड जो है वो ज़्यादा चौड़ी है और ये है हमारी बैक साइड। बैक साइड को ऊपर इस तरह से रख लेंगे। बैक साइड की जो चौड़ाई है वो 13 इंच है। 5.5 इंच हम शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे। अब इसकी लंबाई जो है 6.5 इंच है। तो अब इधर से बॉक्स बना लेंगे। अब हम चेस्ट का निशान 7 इंच पर लगाएंगे और नीचे तक एक लाइन बना लेंगे। अब शोल्डर की गुलाई करेंगे और इधर हाफ इंच पर एक निशान लगाएंगे। जिधर हमारी बैक साइड ख़त्म होती है एक निशान इधर भी लगा लेंगे। अब निशानों के साथ साथ हमने कटिंग करनी है। फिटिंग पे आपके आपने एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ देना है सिलाई के लिए। और इधर से भी हमने हाफ इंच कटिंग कर लेना है। अब नीचे से हमने 2 इंच पर यू शेप में कटिंग करनी है। अब हमने 2.5 इंच पर एक निशान लगाना है, फ्रंट और बैक दोनों पर लगाना है। अब हमने बैक को इस तरह से ऊपर उठा लेना है। अब 8 इंच पर एक निशान लगाएंगे और एक 9 इंच पर निशान लगा रही हूँ मैं। अब इसका एक बॉक्स बना लेंगे। अब बॉक्स का जो निशान लगाया था उसको ऊपर कटिंग कर लेंगे। अब फ्रंट के शोल्डर की डीप कटिंग कर लेंगे, हाफ इंच तक करनी है। ये जो फैब्रिक मैंने कटिंग किया है अब इधर से इस तरह से चुनट आ जाएंगी। मैं खोल के आपको दिखा देती हूँ। इस तरह सीधी साइड हमारी ऊपर की तरफ हो जाएगी और इधर चुनट डाल के सिलाई लगा लेंगे। तो चुनट मैंने डाल ली है। चुनट डालने के बाद फ्रंट साइड जो है वो बैक साइड के बराबर में आ जाएगी। अब इधर सिलाई का मार्जिन छोड़कर लेस लगा लेंगे। जितना हमारा बॉक्स है उतना मैंने फैब्रिक कटिंग कर लिया है। तीनों तरफ से हाफ हाफ इंच फोल्ड करना है और इसके ऊपर इस तरह से रख के सिलाई लगा लेनी है।
अब हमने नेक बनानी है, उसके लिए 2.5 इंच चौड़ाई रखी है और 3.5 इंच जो है वो लंबाई है। और इधर से गुलाई दे लेंगे इस तरह से और इधर कटिंग कर लेंगे। अब पेपर को कटिंग करने के बाद इस तरह से फैब्रिक पर चिपका लेंगे। अब पेपर को इस तरह से ऊपर रख के सिलाई लगा लेंगे। अब गले को पलट कर दूसरी तरफ कर देंगे। अब इस तरफ से हम तुरपाई कर लेंगे। बैक पर कुर्ता पट्टी बनाने के लिए हमने चार इंच तक कटिंग कर ली है। अब फ्रंट और बैक को एक दूसरे के ऊपर रखकर शोल्डर की सिलाई लगा लेंगे। शोल्डर की सिलाई लग चुकी है। अब हमने जो बैक नेक की गुलाई में कटिंग की थी उसके ऊपर इस तरह से पट्टी लगाएंगे। तो पट्टी हमारी लग चुकी है। हमने बैक की तरफ फोल्ड करके इसकी तुरपाई कर लेनी है। अब हम स्लीव्स कटिंग कर लेंगे। फिफ्टीन इंच इसकी लंबाई है। टू पॉइंट फाइव इंच पर हम एक निशान लगाएंगे और कटिंग कर लेंगे। फ्रंट से बाजू को इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। बाजू की फ्रंट साइड पर 2.5 इंच पर एक निशान लगाएंगे और इधर इलास्टिक लगा लेंगे। अब बाजू को इसके साथ अटैच कर देंगे। स्लीव्स अटैच करने के बाद हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है, नीचे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाया करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।